प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले से देश को संबोधित करेंगे। इसे देखते हुए प्रधानमंत्री की टीम पूरी तरह मुस्तैद है और उनके भाषण को लेकर तैयारियों में जुटी है। खबरों के मुताबिक गृहमंत्री Rajnath Singh के नेतृत्व में मंत्रियों की एक टीम अनौपचारिक तौर पर पीएम मोदी के भाषण के लिए सामग्री जुटाने का काम कर रही है। माना जा रहा है कि पीएम मोदी का इस बार का भाषण 2019 के आम चुनावों को ध्यान में रखकर तैयार किया जाएगा।
आज पूरा देश स्वातंत्र पर्व के साथ साथ
इसके अलावा पीएम मोदी की ख्वाहिश है कि देश के नाम उनका संबोधन अधिकारियों द्वारा तैयार आंकड़ों से भरा नियमित बोझिल भाषण न लगे।
जन्माष्टमी का पर्व भी मना रहा है। मैं मेरे सामने देख रहा हूं, बहुत बड़ी मात्रा में बाल कन्हैया भी यहां उपस्थित हैं।
सूत्रों के मुताबिक पीएम इसमें राजनीतिक पुट भी चाहते हैं और यही कारण है कि इस बार के संबोधन में 2019 को लेकर तैयारियों की झलक मिल सकती है। प्रधानमंत्री का भाषण तैयार करने वाले मंत्रियों के समूह में गृह मंत्री Rajnath Singh के अलावा विदेश मंत्री Sushma Swaraj, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी और कार्यकारी वित्त मंत्री Piyush Goyal मुख्य हैं। इन्हीं के गहन मंथन के आधार पर इस बार का भाषण तैयार होगा, जबकि आमतौर पर कैबिनेट स्तर के सचिव ही अपने स्तर पर भाषण के लिए इनपुट देने का काम करते थे।
सुदर्शन चक्रधारी मोहन से लेकर के चरखाधारी मोहन तक।
Bureau report, APN।